हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Ankit Verma है। इससे पहले आप मुझे बहुत सारी वीडियोस में देख चुके हैं जो मैंने बिजली विभाग के करप्शन और ज़्यादा राशि के बिलों के ऊपर बनाए हैं। आप सभी ने देखा होगा बहुत सी बार हमारा जो घरेलू कनेक्शन हमने लिया था जब एक किलोवाट का था, लेकिन आज हम देखते हैं तो हमारे बिल में कभी वो दो किलोवाट होता है, कभी तीन किलोवाट होता है। तो अगर ऐसा आपके भी बिजली के बिल में हुआ है तो इससे आपका फ़ायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है या आपको कोई परेशानी आ सकती है, इसके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड, जब भी हम कोई बिजली कनेक्शन लेते हैं तो उसमें हमारी खपत के हिसाब से हम अपने कनेक्शन में किलोवाट लेते हैं। मतलब कि जैसे अगर हम एक घरेलू कनेक्शन ले रहे हैं और हमारे घर पे एसी या कोई हैवी मशीनरी नहीं होती है तो नॉर्मली हम वन किलोवाट का लेते हैं, या जिनके यहाँ पर थोड़े ज़्यादा इक्विपमेंट होते हैं वो दो किलोवाट का लेते हैं। लेकिन नॉर्मली अगर हम घरेलू कनेक्शन की बात करें तो इसमें एक किलोवाट या दो किलोवाट ही होता है। लेकिन बहुत सी बार ऐसा होता है कि जिसके यहाँ पर एक किलोवाट का कनेक्शन था उसके बिल में अब दिखने लगता है कि उसका कनेक्शन जो है वो दो किलोवाट का है, या किसी का दो किलोवाट का होता है तो वो तीन किलोवाट दिखने लगता है। देखिए, ऐसा इसलिए होता है कि जो हमारे घरों में डिजिटल मीटर लगे होते हैं उसके अंदर आपने देखा होगा कि उसमें डेट भी आती है, यूनिट भी आती है, किलोवाट भी आता है, और जिस समय पे हमारे मीटर में हम देखते हैं तो उस समय कितना मीटर के ऊपर लोड है, उसके अलावा MD भी देखने को मिलता है। MD मतलब मैक्सिमम डिमांड। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही कहा था कि हम अपने ज़रूरत के हिसाब से बिजली कनेक्शन लेते हैं और बाय डिफ़ॉल्ट जिन भी घर में अगर एसी वगैरह नहीं होता है तो एक किलोवाट या दो किलोवाट का कनेक्शन उनके लिए सफिशिएंट होता है। लेकिन कभी-कभार ऐसा होता है कि हमारे घर में जितने भी जो इलेक्ट्रॉनिक्स के उपकरण होते हैं उसमें कुछ ज़्यादा लोड लेने वाले होते हैं, जैसे कि हीटर हो गया, इंडक्शन हो गया, या फिर माइक्रोवेव हो गया, या इसके अलावा कभी-कभार हमारे घर पे हम कुछ मेंटेनेंस करवाते हैं तो कुछ ड्रिल मशीन या कुछ हैवी मशीन भी चलाते हैं। तो जो हमारा डिजिटल मीटर होता है उस समय जब भी अगर उसके अंदर हम कुछ ज़्यादा यूज़ करते हैं तो उसके अंदर एक हाईएस्ट जितना किलोवाट लोड हमारे मीटर पर होता है वो उसके अंदर शो होता है और उसको वो अपने पिन पॉइंट पर रखता है, मतलब कि वो उसको स्टोर कर लेता है कि यहाँ पर इतना मैक्सिमम लोड हुआ था। लेकिन देखिए, अगर ये महीने में एक या दो बार होता है तो इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन कंटिन्यूसली अगर आपके यहाँ पर इस तरह से होता है कि आपके यहाँ पर बार बार दो किलोवाट, तीन किलोवाट या इस तरह से ज़्यादा आपके यहाँ पर पावर का कंजप्शन होता रहता है, तो जो मीटर होता है उसके अंदर जो ये MD मतलब जो मैक्सिमम डिमांड का जो ऑप्शन होता है वो एक फिक्स वैल्यू उसके अंदर दिखाने लगता है। जैसे कि बहुत सी बार ऐसा हो रहा है कि आपका कनेक्शन एक किलोवाट का था, लेकिन आपके यहाँ पर दो किलोवाट या तीन किलोवाट की बार बार उसके ऊपर कभी खपत होती है और वो नॉर्मल होती है लेकिन बार बार होती रहती है। उस वजह से मीटर को ऐसा लगता है कि यहाँ पर लोड का कंजप्शन ज़्यादा होता है और एक फिक्स वैल्यू स्टोर कर लेता है। जैसे कि आपका कनेक्शन एक किलोवाट था लेकिन बार बार आपके यहाँ पर दो किलोवाट या उससे ऊपर का उसके अंदर मीटर में अगर मेज़र हो रहा था तो एक फिक्स वैल्यू दो किलोवाट, ढाई किलोवाट या तीन किलोवाट तक इस हिसाब से आपका ले लेता है। और जब भी मीटर रीडर आता है तो उसको इसके अंदर दिख जाता है कि अगर कोई मीटर ऐसा होता है जिसके अंदर MD जो है वो ज़्यादा किलोवाट आ रहा है और परमिटेड लोड कम है, तो बहुत सी बार मीटर रीडर इसको अपडेट कर देता है। और अब हम बात करते हैं कि अगर ये MD जो हमारे meter में आता है ये बार बार अगर ज़्यादा होता है या हमारे परमिटेड लोड से दो तीन गुना चार गुना ज़्यादा होता है, तो इससे हमें क्या प्रॉब्लम होगी उसको अब समझ लेते हैं। देखिए, जैसे आपका एक किलोवाट का कनेक्शन है और आपका meter का जो MD है वो अगर डेढ़ किलोवाट, दो किलोवाट या ढाई किलोवाट तक जाता है, लेकिन वो कभी कभार जाता है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन अगर कभी ऐसा होता है कि आपका परमिटेड लोड मतलब आपका जो कनेक्शन है वो एक किलोवाट का है, लेकिन बार बार आपका बिजली कनेक्शन पे जो लोड होता है वो चार किलोवाट या पाँच किलोवाट हो रहा है, मतलब आपके meter में MD जो दिखा रहा है वो चार या पाँच किलोवाट का दिखा रहा है, तो इसके लिए बिजली विभाग आपको पेनलाइज कर सकता है। और हमारे परमिटेड लोड से जितना एक्स्ट्रा लोड हमारे meter में कंज्यूम दिखाता है उससे डबल का चार्ज आपको देना होता है। इसलिए आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सी बार हमारे घर पे कोई हम हैवी मशीनरी यूज़ करते हैं और बिजली विभाग को अगर पता चल जाता है तो वो चालानी कार्रवाई करते हैं और लगभग उसके अंदर आपको लाख पचास हज़ार रुपये का बिल देते हैं। वो प्रॉब्लम इसी वजह से होती है कि हम अपने परमिटेड लोड से कहीं ज़्यादा वॉट का कंजप्शन कर रहे होते हैं, चाहे वो meter से ही कर रहे हो। देखिए, बिजली विभाग के नियमों के हिसाब से आपको जितने लोड की रिक्वायरमेंट होती है आपको उतने किलोवाट का कनेक्शन लेना चाहिए। अगर उससे ज़्यादा का आप meter से भी यूज़ करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आप बिजली विभाग को धोखा दे रहे हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया था जितने ज़्यादा लोड की हमें रिक्वायरमेंट होती है उतने ज़्यादा किलोवाट का हमें कनेक्शन लेना होता है। तो जितना ज़्यादा किलोवाट का हमारा कनेक्शन होता है उतने ही ज़्यादा हमें मिनिमम चार्जेस जो बिजली विभाग के होते हैं वो लगते हैं। और अगर कभी हम ऐसा करते हैं कि हमारा लोड की खपत ज़्यादा है और हमारा कनेक्शन जो परमिटेड है वो कम है, तो इसमें बिजली विभाग को नुकसान होता है और बिजली विभाग के नियमों के हिसाब से ये गलत होता है। इसलिए जब भी कभी हम ऐसा करते पाए जाते हैं कि हमारा परमिटेड लोड कम है हम उससे ज़्यादा का कंजप्शन कर रहे हैं, तो बिजली विभाग आपके खिलाफ चालानी कार्रवाई करता है, जिसमें आपने जितना किलोवाट का लोड यूज़ किया है उससे डबल का ही चार्ज आपको देना होता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके यहाँ पर लोड ज़्यादा है या फिर आप एसी लगवाना चाहते हैं तो अपना एसी जितने वाट का है उसके अकॉर्डिंग आप अपने बिजली का कनेक्शन लगवाइए, ताकि बिजली विभाग भविष्य में आपका कोई भी इस तरह की चालानी कार्रवाई ना कर सके। देखिए, बहुत सी बार उपभोक्ता को जानकारी नहीं होती है और वो इस तरह की गलतियाँ करते हैं, जिसके एवज में बिजली विभाग उनका हज़ारों लाखों रुपए का चालान बना देता है, जो कि उन्हें भरना ही होता है। इसलिए हमारे इस youtube channel पर हम विद्युत उपभोक्ता की जागृति और संरक्षण के लिए इस तरह के वीडियोस बनाते रहते हैं, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप हमारे चैनल पर इस तरह की वीडियोस देखते हैं तो कभी भी आपके साथ इस तरह का काम नहीं होगा कि बिजली विभाग आकर के आपका चालान बना दे। इसलिए हमारे चैनल की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।